Welcome ji, let's start. सो आज हम बात करते हैं सिर्फ DMART की। DMART का आज रिजल्ट अनाउंस हुआ क्वार्टर टू का। आ, जो आप देखोगे मिंट ने रिपोर्ट किया है कि DMART का नेट प्रॉफिट 113% का jump, revenue up 46%, DMart Q2 results profit spike 110%। So अब एक ये रिजल्ट आप कहाँ चेक कर सकते हो? ऑफिशियली आप बी एस आप बीएसई की वेबसाइट पे जाइएगा और DMART को सर्च करिएगा, DMART के कॉरपोरेट एक्शंस पे जाइएगा और वहाँ पे एक रिजल्ट का सेक्शन आपको दिखेगा। जस्ट इसकी इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिएगा और इसको डाउनलोड करेंगे तो 15 पेज का पीडीएफ होगा। उसके अंदर ईच एंड एवरीथिंग्स डिटेल्स लिखा हुआ है कि किस किस कैसे कैसे प्रॉफिट आया। तो मैं पूरा 15 पेज तो नहीं यहाँ पे डिस आपको एक्सप्लेन आउट करने जा रहा हूँ, उसका just highlight summary kind of things. अगर आपको डिटेल देखना है तो बीएसई की वेबसाइट से आप पूरी 15 पेज के पीडीएफ डाउनलोड करिए और इसको आप चेकआउट कर सकते हैं। सो, आ, आप उस पीडीएफ का फर्स्ट पेज में देखोगे तो आज के डेट में 16 अक्टूबर 2019 को एवेन्यू सुपरमार्केट, इसका जो DMART के नाम से ये जाना जाता है, हर जगह Market में DMART DMART रजिस्ट्रेशन जो हुआ है इसका एवेन्यू सुपरमार्केट, लेकिन इसका सिंबल जो है DMART है और आज के दिन इसने अपना रिजल्ट पब्लिश किया है। तो आप इसका देखते हैं, इसका stand alone stand alone financial data क्या है। सो, ये आपका 30 अक्टूबर का सितंबर का क्वार्टर हुआ, ये लास्ट क्वार्टर था 30 जून का। तो आप देखिए कि एक जून 30 जून पे इसका टोटल इनकम कितना था। तो टोटल इनकम इसका था पाँच हज़ार फाइव थाउजेंड सिक्सटी सेवन करोड़ में था और ये जंप होकर के कितना हो गया seven thousand six hundred eighty two crore. ये ऑल फिगर्स इन करोड़ में होंगे, ठीक है। तो टोटल इनकम में इंक्रीमेंट दिखा आपको, राइट। तो आप इसी तरह से आप अगर इनके खर्चे देखो, ये टोटल इनका इनकम है तो इनके कितने खर्चे हैं टोटल, तो टोटल इनके खर्चे देखोगे तो टोटल खर्चे लास्ट क्वार्टर के इनके थे चार चार हज़ार नौ सौ ग्यारह करोड़ का और now it's become seven thousand eighty five crore का हो गया। तो चार हज़ार नौ सौ से सात हज़ार पचासी का जंप खर्चों में भी हुआ। अब टोटल देखते हैं कि टोटल प्रॉफिट अगर अगर टैक्स इसमें नहीं काटते हैं तो हमारा एक सौ छप्पन करोड़ का इनका लास्ट क्वार्टर से जंप होके पाँच सौ संतानवे करोड़ का इनका प्रॉफिट हुआ है। लेकिन इसके कंपनी को टैक्स भी देना पड़ता है, तो अगर इसमें टैक्स भी पे कर देते हैं तब प्रॉफिट इनका देखोगे तो लास्ट क्वार्टर में इनका प्रॉफिट था 115 करोड़ का और वो जंप होकर के कितना हो गया है 448 करोड़ का। तो नेट प्रॉफिट इस कंपनी को इस क्वार्टर में जो 30 सितंबर को सितंबर क्वार्टर में जो हुआ वो 448 करोड़ का है। कमेंडेबल, डबल से ज़्यादा हो गया, राइट। कितना, 115 से 485 करोड़ का प्रॉफिट। अगर इसके कंसोलिडेटेड रिजल्ट की बात करते हैं तो सिमिलरली उसमें टोटल इनकम देखोगे तो ये 5214 करोड़ से जंप होकर के सात हज़ार आठ सौ सोलह करोड़ हुआ था। इनके टोटल खर्चे देखते हैं तो सात हज़ार दो सौ अड़तालीस करोड़ का खर्चे हैं। अगर इसको इसमें माइनस कर देते हो तो इनको टोटल जो प्रॉफिट आता है पाँच हज़ार छः सौ सिक्सटी सेवन का करोड़ का। लेकिन इसमें से इनके टैक्सेस को माइनस कर देते हो दैन बचते हैं। आप देखो पिछले क्वार्टर में इनका कंसोलिडेटेड जो प्रॉफिट था 95 करोड़ का था और जंप होकर के 417 करोड़ का हो गया है। तो आप देख सकते हो कितना ह्यूज गुड कह सकते हो कंपनी ने इस बार प्रॉफिट कमाया है। सो, आप इस कंपनी को आप देखोगे तो इसका फंडामेंटल DMART कंपनी का सबसे पहले इस कंपनी के पे कोई भी नो रेड फ्लैग है, कोई कंपनी कोई मैनेजमेंट रिस्क नहीं है। करंटली ये स्टॉक्स ओवर जो ओवर बॉट जोन में ट्रेड कर रहा है। इसका डिविडेंड ट्रैक उतना अच्छा नहीं, लेकिन रिटर्न्स बेहतरीन देता है और करंट प्राइस इसका इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा है। आप आप देखोगे कि जब से ये लिस्टेड हुआ है ऑलमोस्ट फोर एंड हाफ ईयर के आसपास हो चुका है और देखोगे तो ये आपको आपको रिटर्न सात सौ उनतीस परसेंट का रिटर्न दे चुका है, राइट। और इसका चार्ट देखिए आप, कंटिन्यूअस बेस पे एक ऊपर डायरेक्शंस में ही जा रहा है। सो, आप इस कंपनी को एक फ्यूचर, एक लॉन्ग टर्म ग्रोथ के इसके बिजनेस को भी आप देख सकते हो और इसके बिजनेस के हिसाब से ये काम क्या करता है। आप आपने आप मेरी पिछली वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हो। इसमें बताया था DMARTs आपके lots of consumer durable product जो हम जनरली हम अपने आम तौर पे जिन डेली यूज में इस्तेमाल करते हैं, इनको मार्ट में सेल करता है, रिलेटेड प्रोडक्ट को सेल करता है। और ये इन कंपनी का प्लान है काफ़ी फास्ट एक्सपेंशन करने का इस सेलिंग को, और इसकी वजह से ये हर वीक, हर ईयरली बेसिस पे ईयरली बेसिस पे इसका टोटल प्रॉफिट भी बढ़ता जा रहा है और इसका आप देख रहे हो प्रॉफिट देखो 113% का प्रॉफिट जंप ईयरली है। और ये कोई छोटा मोटा Stock नहीं, आप देखोगे तो ये लार्ज कैप का स्टॉक्स है, ठीक है। और इसमें रिस्क भी मॉडरेट है और ये रिटेल सेक्टर में काम करता है। तो जानते हो हम कुछ भी हो जाए हम अपने डेली यूज वाले वाले सामान तो यूज करते ही रहते हैं, तो DMART के प्रोडक्ट प्रोडक्ट खरीदेंगे, प्रोडक्ट खरीदेंगे, इनका प्रॉफिट होगा। तो अगर आप जो जो प्रोडक्ट को खरीद रहे हो DMART से, लोग जाते हैं खरीदने मार्ट में, रिलेटेड सामान खरीद लेते हैं, तो जो DMART कंपनी का प्रॉफिट हो रहा है, आप भी चाहते हो प्रॉफिट, तो उस कंपनी में अपना Investment कर दो। उस कंपनी में Investment कर दोगे आप, जैसे DMART का प्रॉफिट आपको प्रॉफिट। जब किसी भी कंपनी में आप Investment कर देते हो तो क्वार्टरली क्वार्टरली उसके सेल्स को, उसके रिटर्न्स को आप देखते रहो, वो क्वार्टरली प्रॉफिट दे रही है कि नहीं, प्रॉफिट दे रही है कि नहीं, प्रॉफिट देती है, दैट्स ओके, इट्स ओके। तो इस पर्सपेक्टिव में DMART का रिजल्ट्स कमेंडेबल है। जितना उन्होंने एक्सपेक्ट किया था उसे ज़्यादा से ज़्यादा इन्होंने रिटर्न दिया है। 113% का रिटर्न कोई कम नहीं होता है, बहुत ज़्यादा रिटर्न इन्होंने इस क्वार्टर में उन्होंने अचीव किया है। Really really very good jobs. So इस from this note I would like to say thank you for watching this video.